वेलकम बच्चों, आज हम लोग ट्रिक्टोमेट्रिक का ये कोश्चन देखेंगे इसमें दिया हुआ है कि the number of x belongs to 0 से 2 πाई for which mod के अंदर जो ये है equals to 1 हो जाए तो mod के अंदर जो दिया हुआ है इसको मैं gx बोल रहा हूँ थोड़ी दिर के लिए ठीक है ना? तो आप इस gx को गौर से देखो तो इस root के अंदर जो दिया हुआ है और इस root के अंदर जो दिया हुआ है इस दोनों में आपस में देखें cos और sin एक्सचेंज हो गया है यहाँ 2 के साथ sin है यहाँ 18 के साथ cos है यहाँ 18 के साथ sin है तो इससे यह पता चल रहा है कि अगर x के बतले x plus pi by 2 put कर दें gx में तो ये वाला term जो है वो ये बन जाएगा और ये वाला term आपका ये बन जाएगा ठीक है यानि a minus b है तो वो b minus a हो जाएगा तो अगर mod लगा दें तो mod of a minus b ये mod of b minus a की चीज़ है तो ये equal है तो mod of gx क्या होगा mod of gx plus pi by 2 तो इससे क्या मिल रहा है अपने को कि mod of gx है is periodic with period pi by 2 इससे क्या फाइदा है इससे फाइदा ये है कि 0 से pi by 2 में mod of gx equals to 1 का जितना solution आएगा और आपने को mod of gx equals to 1 करना है तो 0 से pi by 2 में mod of gx equals to 1 का चितना solution आएगा 0 से 2 pi में उसका 4 times हो जाएगा क्योंकि 2 pi में pi by 2 के 4 interval है 2 pi में pi by 2 के 4 interval बनेगे 0 से pi by 2, फिर pi by 2 से pi, फिर pi से 3 pi by 2 और 3 pi by 2 से 2 pi तो 4 interval बन रहे हैं और क्योंकि mod of gx periodic है तो 4 में उसका behavior क्या होगा एक जैसा होगा, है ना? अब अपने को निकालना क्या है? कि mod of gx 1 हो जाए यानि gx क्या हो जाए उसके लिए? प्लस माइनस 1 अब आप इसमें x की value पुट करो तो g0 आप का आएगा 2 root 2 और g of pi by 2 आप का आएगा minus 2 root 2 इसमें x की value पुट करो तो और pi by 4 पे sin x cos x सेम हो जाएगा तो ये 0 हो जाएगा तो इसका graph कुछ इस तरह से बनेगा gx का कि 0 पे 2 root 2 और pi by 2 पे minus 2 root 2 और ये pi by 4 पे 0 होते होए ऐसे जाएगा ठीक है? तो आप अपने को gx को plus minus 1 करना है तो at least 2 point तो मिलेंगे ही जहाँ पे gx क्या हो रहा हो? या तो 1 हो रहा हो या minus 1 हो रहा हो क्योंकि 2 root 2 1 से बड़ा है एक point अपने को ये मिल जाएगा और एक ये मिलेगा at least 2 मिलेगा ठीक है न? तो 0 से pi by 2 में 2 point मिल रहे है जहाँ पे gx plus minus 1 हो तो 0 से 2 pi में कितने मिलेंगे? 4 into 2 यानि 8 तो minimum solution हो गई होगा ठीक है? जादे भी हो सकता है तो यहाँ देखिए 8 का एक ही option है तो D होगा answer ठीक है? Elimination से ये सब eliminate होगा 8 होगा answer 2 से जादे क्यों हो सकते है suppose कि ये gx जो है ऐसा ना गिरते हुए एक बार ऐसे जाएक उपर उठ के गिर रहा है तब क्या होगा? यहाँ पे 1, 2 और 3 point मिल गए तो 4, 4 जा 16 हो जाता लेकिन ये gx अगर आप यहाँ पे direct ही गिरेगा और ऐसे उपर निचे उठ करके नहीं गिरेगा और इस चीज को चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा? gx को differentiate करके g-x निकालना होगा और यह चेक करना होगा कि g-x less than 0 हो in interval 0 से 5 by 2 और आप देख सकते हो यह less than 0 आएगा और इससे यह होगा कि gx एक decreasing function है तो यह direct गिरेगा तो exactly अपने को 2 ही point मिलेंगे 0 से 5 by 2 में तो 0 से 2 pi के बीच में exactly 8 ही point मिलेगा तो यह 80 होगा answer ठीक है? I hope कि आप लोगों को सौज माया हो आज के लिए इतना ही Thank you